सर चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ऑफ 12 of HC Verma. What we have? अरे यार ये वापस एक खतरनाक सम, ये सम तो भाई एकदम पक्का गड़बड़ था हम लोग का टाइम में। ओके, एकदम नहीं आता था, ये सब सर लोग ही करा देते थे, फिर हम लोग रट्टा मार के जाते थे, कुछ समझ में नहीं आता था। चलो आज कोशिश करते हैं कि ये सम समझा जाए। क्या दिया हुआ है sir? Particle starts from point A and travels along the solid curve. ये देखो graph में तुम्हें जो सॉलिड कर्व नजर आ रहा है ऐसे जा रहा है सॉलिड कर्व में। Okay, find approximately the position B of the particle such that the average velocity, average velocity between the position A and B has the same direction as that of the instantaneous velocity of B. Now ये बहुत ही खतरनाक सम है, चलो एक बार हम लोग करते हैं। सर एक जनरल, कोई भी एक जनरल कॉन्सेप्ट पे आते हैं, जनरल कॉन्सेप्ट एक बार रिवीजन हो जाता है, फिर सम एक सेकंड में करेंगे। सर सब, अच्छा पहले सम का डायग्राम देख लो, सम क्या है, ये है तुम्हारा एक्स, ये है वाई और ऐसे जा रहा है। ओके नाउ अब देखो कोई भी जनरल कर्व पे सोचो ऐसा है, ऐसा। ओके, हम तुम्हें बोले कि ए है या फिर बी है, ये कोई जनरल पॉइंट है एक्स और वाई, ठीक है। अब बताओ सर ये वाला तुम्हारा जनरल average velocity क्या होगा? क्या, क्या बता रहे ये general average velocity between the curve X A and B. Sir यहां से ए से बी एक लाइन ड्रॉ करो, ए से बी एक लाइन से ड्रॉ करो, देखो ध्यान से, ए से बी एक लाइन ड्रॉ करो। सर इसका जो स्लोप है और सिर्फ बी का, अब बता रहे ये हुआ average velocity between A and B. अब है VB instantaneous. VB instantaneous का मतलब क्या हुआ? ये जो कर्व है इसका स्लोप, ये जो कर्व है इसका स्लोप। हम लोग क्या देखा sir? Instantaneous velocity, instantaneous velocity draw करने के लिए इसी पॉइंट पे हम लोग ड्रॉ करेंगे। बट सर ये प्रॉब्लम है, सर ये तो तुम्हारा वाई एक्स कर्व है, वो तो हम लोग एक्स टी कर्व में करते थे, तो ये वाई एक्स कर्व और एक्स टी कर्व में क्या, क्या फंडा क्या है? बोलो सर एक बार ध्यान से देखो, हम लोग कुछ लिख रहे कि average velocity is nothing but displacement from A to B divided by time taken from A to B. बोलो हाँ सर। अब एक और ब्यूटीफुल सा पॉइंट इसको दिमाग में फिट कर लो कि direction of V average is in the Direction of the displacement, direction of the average velocity is in the direction of the displacement. अगर ये हुआ तुम्हारा डिस्प्लेसमेंट तो इस तरफ होगा तुम्हारा average velocity. अब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बी के बारे में बात करें, वी बी इंस्टेंटेनियस, जो मेरा मोशन इन 1D का लेक्चर पढ़ा है उसको पता चलेगा इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कुछ नहीं होता है। This is a special case of average velocity. जब, जब तुम्हारा limit of del T tends to zero, अब हम लोग क्या करेंगे, del del of the small S by del T, यही एक फंडा है, del S small x B कर देते। तो ये जो छोटा सा देखो मैं यहां पर एक और अच्छे से ड्रॉ कर रहा हूं, ये जो छोटा सा डिस्प्लेसमेंट हुआ, एक छोटा सा डिस्प्लेसमेंट, तो यहां पर तुम्हारा इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का डायरेक्शन ऐसा है। अब तुम्हारा ओरिजिनल क्वेश्चन में क्या है कि सर कब हमारा एक ऐसा पॉइंट बताओ जहां की शुरू से लेकर ए से लेकर उस पॉइंट तक का average velocity और उस पॉइंट का इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का डायरेक्शन सेम हो। तो ये तभी हो सकता है जब यहां से ये वाला पॉइंट और ये, ये वाला दोनों जो लाइन दोनों क्या होना चाहिए, दोनों ही पैरेलल होना चाहिए। तो सर एक बार graph पे आते, सर अगर किसी को पता चले सर यहां देखो वो पॉइंट वहां से मैं ड्रॉ करो ड्रॉ करो ड्रॉ कर रहा हूं, यस ये पॉइंट पे ये पॉइंट, तो यहां पर इस पॉइंट को नाम बी डाल दो और बी का एक इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी वहां से ड्रॉ करो, वहां से ड्रॉ करो, अगर वो भी ड्रॉ करेंगे तो दोनों लाइन क्या आ गया सर, दोनों लाइन सेम आ गया। तो एकदम ए से बी वो वाला पॉइंट, तो ए से बी वो वाला पॉइंट और बी से सी वो वाला पॉइंट दोनों अलाइन हो गया, दोनों क्या हो गया, अलाइन हो गया। तो ये क्या हुआ सर, दोनों जब अलाइन हो गया तो इसका मतलब यस उस पॉइंट पे हमारा क्या हो गया सर, average velocity और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी सेम होगा। अब सर ये पॉइंट कैसे निकालोगे, वो पॉइंट को हम कैसे निकालेंगे सर, अप्रोक्सीमेटली ये अप्रॉक्स, अप्रॉक्स देखो ये h. c. verma का तो भाई एक ही, एक ही चीज है, सर ने पूरा बताया नहीं कैसे क्या डायग्राम दिया हुआ है, तो हम लोग ने अप्रोक्सीमेट करके वो कोऑर्डिनेट मतलब कोऑर्डिनेट ऑफ बी को हम लोग अप्रोक्सीमेटली 5 और 3। Now this is simple diagram, कोई और भी पॉइंट हो सकता था, ये डायग्रामेटिक व्यू से हम लोग ने देखा, okay, nothing more than that. So this is something a diagrammatic view, okay. So ये पॉइंट अप्रोक्सीमेटली आया, बट हाँ कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया था कि average velocity का जो डायरेक्शन और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का डायरेक्शन वो सेम होगा तब जब तुम्हारा displacement between A and B और छोटा जो displacement at that instant B दोनों सेम होना चाहिए। Okay, so here goes one of the beautiful sum related to this concept of this average. Okay, so please have a look. Okay, आगे बढ़ेंगे अगले वाला सम पे।